सद्कुरू, हाल ही में हुए हाइदरबाद रेप और मर्डर केस के चार आरोपियों को, पुलिस ने एनकाउंटर में गोली मार दी. एक महिला होने के नाते, मैं इन घटनाओं से परिशान हूँ, लेकिन साथ ही मुझे लगता है कि न्याय हुआ. सद्कुरू, क्या आपको भी लगता है कि उनके साथ वही हुआ जो होना चाहिए था? जो स्युवा महिला के साथ हुआ, वो दुर्भाग इसे एक अकेली घटना नहीं है, और ये सिर्फ इस देश में नहीं हो रहा, ये पूरी दुनिया में हो रहा है, बस लिंग के आधार पर. एक इनसान के साथ इस तरीके से अमानवे व्यभार किया जाता है, ये हर जगा हो रहा है, इस देश में ये काफी कम था, बस इसलिए क्योंकि इस पीड़ी तक ज्यादतर महिलाओं को सुरक्षित रखा जाता था, वो अपने घरों में होती थी, और इन चीजों की ज्यादा स नहीं होती थी, क्योंकि वो आम तोर पर सुरक्षित स्थानों में रहती थी, ये पहली पीड़ी है, जो घर के बाहर जा रही है, और अब ये बढ़ रहा है, एक के बाद एक भयंकर घटा, हर घटना दूसरी घटना से ज्यादा आमानवी है, अगर आप इस युवा महिला के मित्र या परिवारजन होते, तो निश्चत रूप से आप ऐसा करना चाहते, मैं आपको बताता हूँ कि ये कैसा है, मैं दो से तीन साल पहले की बात कर रहा हूँ, मैं कैलिफॉर्निया में था, और वहाँ एक ऐसी ही घटना हुई, हम इस बारे में बात कर रहे थे, और बोल रहे थे, क्योंकि मैं लोगों के ऐसे ग्रूप के साथ था, जो मृत्यू दंड के खिलाफ हैं, वो मृत्यू दंड में विश्वास नहीं रखते, मैं भी किसी को फासी नहीं देना चाहता, लेकिन साथ ही, जब कुछ चीजें होती हैं, ना सिर्फे कपरात के रूप में पर कोई बड़ा खोश हुआ, किसी इनसान को यातना देकर, हातोत साहित करके, और उस इनसान को अत्यंत दुखी करके, उन्होंने सिर्फ ऐसा ही नहीं किया, उन्होंने ऐसा करके बहुत मजा लूटा, तो ये बाचीच चल रही थी, और वहां मौजूद एक व्यक्ति, जो म रित्यो दंड के खिलाफ एक अक्टिविस्ट है, उनके साथ गर्मा गर्मी हो गई, तब मैंने पूछा, क्योंकि उनकी भी एक बेटी है, जिसकी उम्र 14-15 साल है, और जिस केस की चर्चा हो रही थी, वो भी लगभग उसी उम्र से संबंधित था, मैंने कहा, मान लीजिए, ऐसा कुछ आपकी बेटी के साथ होता, तो क्या आप तब भी यही कहेंगे, जो आप इतना जोर दे कर कह रहे हैं, तब आप क्या करेंगे, फिर वो कुछ देर चुप हो गए, फिर बूले, मैं उस आदमी की आँखें अपने हाथों से बाहर निकाल दूँगा, और उसके जन तो लोगों में इस तरह की भावना है, अब पुलिस द्वारा इंकाउंटर की बात करें, अगर आप ऐसा तरीका अपनाते हैं, तो देश में सब्यता नहीं बचेगी, अगर पुलीस और न्यायालय परिवार की भावनाओं पर काम करने लगे, या लोगों की भावनाओं पर काम करने लगे, तो कानून जैसा कुछ नहीं बचेगा, एक सभ्य राष्ट्र या समाज बनाने की प्रक्रिया में, कानून का मतलब हमेशा न्याय नहीं होता, कानून मतलब न्याय नहीं होता, कानून ऐसी बहुत से चीज़ों को रोकता है, जो हो सकती हैं, अभी आप कानू उसे चला कर कहीं ले गया, और अपने घर में छुपा दी, तो आपने पांच लोगों को एकठा किया, वहाँ गए, उसे पीटा और अपनी मोटर साइकल लेकर वापस आ गये, अब आप जेल जाएंगे, कानून यही है, क्योंकि आपका काम पुलिस के पास जाकर शिकायत करन तो यह बिलकुल अन्याय जैसा लगता है, लेकिन अगर हम कानून के हिसाब से चलना छोड़ दें, तो शहर जंगल बन जाएगा, ठीक है, तो चाहे उसे पुलिस ने मारा हो, या भीड ने पीट कर मार दिया हो, क्या फर्क पड़ता है, असल में भीड पुलिस टेशन के साम उन्हें खड़ी होकर कहती है, उन्हों को हमें देदो, हम उन्हें देख लेंगे, वो उन्हें पीट कर मार देते, और संसद में भी लोग कह रहे हैं, उन्हें पीट कर मार डालो, संसद में, यही भावना होती है, जब आप देखते हैं, कि उन्होंने इतना घिनोना काम किया इस पर कोई सवाल नहीं है, ऐसा नहीं है कि हमें उनसे सहनुभ हूती है, लेकिन अगर आप कानून के हिसाब से चलना छोड़ देंगे और ऐसे काम करने लगेंगे, तो आपको कैसे पता चलेगा? ये बात बिलकुल लोगप्री नहीं होगी, आप मुझे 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 पता चलेगा, मान लीजे मैं पुलिस वाला हूँ, और आज शहर की तरफ से जबरदस दबाव है कि ऐसा कुछ हुआ है, तो मैं क्या करूँगा? जो पहले चार लोग मुझे या बैटे मिलेंगे, उन्हे पकड़ कर बोल दूँगा, यही वो लोग हैं, और अगर मैं दो दिन रुकूँगा, तो ये लोग सच बोल देंगे, तो सबसे अच्छा है इन्हें गोली मार दो, या जेल में फास ही चड़ा दो, और बोल दो, उन्होंने आत्मा हत्या कर ली, बात खत्म, केस बंद हो प्रामनाएं ऐसी हैं, कि इन लोगों के साथ सही चीज होई, मैं इसके विस्तार में नहीं जाना चाहता, ये कुछ भी हो सकता है, लिकिन साथ ही, अगर अंधेरे का फायदा उठा कर, ये लोग भाग जाते, तो देश क्या कहता, तब हम सभी यही कहते, कि ये पुलिस बिलक पत्रकारिता में इस पर हर तरह की बाते होंगी, तो इसके कई पहलू है, ये एक बहुत ज्यादा समवेदन शील मामला है, लेकिन क्या हमें तत्काल न्याय की दिशा में चलना चाहिए, अपराध होते ये अगली सुबाउने मार दो, ये फासी दे दो, अगर आप ऐसा तो ये पीछे की और कदम होगा, दुनिया को सभ्य बनाने के हमारे प्रायासों में, ऐसा मत सोचिए कि दुनिया सभ्य है, ठीक है, आपको लगातार हर पीड़ी में उन्हें सभ्यता की दिशा में ले जाना होगा, लगातार, वरना वो ऐसी भावनाओं के साथ पीछे की और बहुती दुर्भाग्य पूर्ण स्थिती है, ये मेरा है आपका काम नहीं है कि हम पक्ष लें कि सही क्या है और गलत क्या है, यही दुर्भाग्य पूर्ण सच्चाई है, लेकिन मैं कहूंगा कि मुख्य रूप से ये एक नतीजा है, बहुती ज्यादा धीमी नयाए प्रक् पिल्हाल दिल्य में हुए एक और बरबर, बलातकार और हत्या केस में निर्भया के माता पिता, वो भी कह रहे हैं कि ये एक अच्छी चीज हुई है, हम चाहते हैं कि मेरी बेटी के साथ गलत करने वालों के साथ भी ऐसा ही हो, क्यों, साथ सालों बाद भी उन्हें आज तक फा पीच जाएगा और हम उसके लिए टैक्स दे रहे हैं, हाँ, हम दे रहे हैं, जब एक जबरदस्त स्थिर इनसान, जब आनंद महिंद्रा जैसे समझदार और संतुलित इनसान कहते हैं कि मैं फासी देने के लिए वॉलंटियर करूंगा, क्योंकि वो कह रहे हैं कि कोई फासी देने वाला ही नहीं है, क्योंकि सभी ने कहा मृत्यू दंड मत दो, तो फासी देने वालों को निकाल दिया गया, फासी देने वाले ही नहीं है, तो अगर फैसला सुनाया भी गया, तो रसी खीचने वाला कोई नहीं है, जब आनंद महिंद्रा जैसे इनसान, जो बहुती सम कुछ नहीं करेंगे तो यह चीज सामान नहीं हो जाएंगी यह बढ़ रही हैं देश की भावनाय पुलिस के साथ हैं यह अच्छी चीज नहीं है लंबे समय तक यह देश के लिए अच्छा नहीं है क्या है जाएंगी करेंग